नमस्कार साथियों, तो आज का हमारा जो क्लास है वो रहेगी चुंबकत्व की पार्ट दो। पार्ट दो में हम सबसे पहले पढ़ेंगे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के नियमों के बारे में। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के नियम। तो सबसे पहला जो नियम आता है वो आता है दाएँ हाथ का अंगूठे का नियम। दाएँ हाथ के अंगूठे का नियम। तो इस नियम के द्वारा हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात करेंगे? हम इस नियम अनुसार किसी चालक को इस प्रकार पकड़ें कि जो अंगूठा है धारा की दिशा को इंगित करता हो। इसमें इधर से ले, यहाँ से लेकर यूँ इस तरफ धारा दिशा, धारा प्रवाह हो रहा है जो हमारा अंगूठा इंगित करता है। तो मुड़ी हुई उंगलियाँ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को इंगित करेगी। ये मुड़ी हुई उंगलियाँ हैं जो इस प्रकार इसमें ऐसे करके चुंबकीय क्षेत्र बनेगा। तो ये ये नियम है, तो हम इसको लिखते हैं। तो किसी चालक को किसी चालक को अपने दाएँ हाथ से पकड़ने पर, दाएँ हाथ से पकड़ें व अंगूठे को अंगूठे को धारा की दिशा में रखें, धारा की दिशा में रखें तो मुड़ी हुई उंगलियाँ, मुड़ी हुई अंगुलियाँ किसको प्रदर्शित करेगी? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को इंगित करती है, इंगित करती है। तो यह है दाएँ हाथ के अंगूठे का नियम। सेकंड आता है हमारा मैक्सवेल का कॉर्क स्क्रू नियम। मैक्सवेल का कॉर्क स्क्रू नियम।
तो इस नियम अनुसार हम किसी स्क्रू को धारा की दिशा में आगे बढ़ाएँ, जैसे हमारा ये स्क्रू है, अब यदि हम इसको कसें और इसको धारा की दिशा में कसें तो इसके घूमने की दिशा है वह चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। तो इसके घूमने की दिशा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। तो यदि यदि हम किसी स्क्रू को किसी स्क्रू को धारा की दिशा में कसें, धारा की दिशा में कसें तो कसने की दिशा चुंबकीय क्षेत्र को बताता है, चुंबकीय क्षेत्र को बताता है। तो ये है मैक्सवेल का कॉर्क स्क्रू नियम। तो ये नियम थे हमारे चुंबकीय क्षेत्र दिशा ज्ञात करने के नियम। अब देखेंगे हम कुंडली में जो ध्रुव बनते हैं एन व एस, उसे ज्ञात करने के नियम। तो कुंडली में ध्रुव ज्ञात करना, कुंडली में ध्रुव ज्ञात करना, तो इसके लिए नियम जो सबसे पहला नियम है वो है सिरे का नियम। सिरे का नियम, इसे एंड लो भी बोलते हैं, एंड लो। तो इस नियम अनुसार यदि किसी कुंडली है, ये कुंडली है, ये कुंडली है, इसमें हमारे ऐसे धारा प्रवाह हो रही है, तो इनके अंतिम सिरा, इसमें धारा ऐसे प्रवाह हो रही है और ये अंतिम सिरा है, ये क्या है, अंतिम सिरा। ये जो नियम है वो अंतिम सिरे के लिए ही लागू होता है। तो इसके अनुसार इस अंतिम सिरे पर यदि हमें धारा ऐसे प्रवाहित होती है, ऐसे प्रवाहित होती है, या इसमें हमें धारा ऐसे प्रवाहित मिलती है, तो ऐसे मिलती है तो हमारा ये क्लॉकवाइज है, क्लॉकवाइज है और इसके अनुसार ये एस ध्रुव कहलाएगा। कौन सा कहलाएगा? क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज एस ध्रुव कहलाएगा। और ये एंटी क्लॉकवाइज रहेगा, एंटी क्लॉक वाइज, ये हमारा एन ध्रुव कहलाएगा। अब इसे याद करने का एक और तरीका है, इसमें धारा यूँ प्रवाहित हो रही है तो इस एस के आप ऐसे चिन्ह लगा सकते हैं। तो इसमें देख सकते हैं आप ऐसे प्रवाहित हो रही है धारा, तो ये हमारा एस ध्रुव कहलाएगा। और इसी प्रकार हम इसमें भी ऐसे लगा सकते हैं। तो ये हमारा एन ध्रुव है और ये ऐसे चल रहा है, ये तीर का निशान इसको और ये तीर का निशान इसको इंगित कर रहा है। तो ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज होगा तो एन ध्रुव और क्लॉकवाइज होगा तो एस ध्रुव। ये सिरे का नियम। अब आता है हमारा नेक्स्ट नियम जो है हेलिक्स का नियम। हेलिक्स का नियम, ये नियम भी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने का ही नियम है, परंतु ये किसी कुंडली में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने का नियम है। तो इस नियम अनुसार यदि हम किसी कुंडली को इस प्रकार पकड़ें कि उसमें जो मुड़ी हुई उंगलियां हैं वह धारा में, धारा को प्रवाहित करने की दिशा में हो, मुड़ी हुई उंगलियां कुंडली में धारा की प्रवाह की दिशा में हो, तो अंगूठा जो है वह चुंबकीय क्षेत्र को इंगित करता है। तो इस नियम अनुसार या इसके अनुसार, इसके अनुसार किसी कुंडली को, किसी कुंडली को हम इस प्रकार पकड़ें, इस प्रकार पकड़ें कि मुड़ी हुई उंगलियां, मुड़ी हुई अंगुलियां धारा की दिशा को बतावे, धारा की दिशा को बतावे, तो जो अंगूठा है तो अंगूठा चुंबकीय क्षेत्र को बताएगा, चुंबकीय क्षेत्र को बताएगा। तो इस प्रकार ये हमारी एक कुंडली है, इसमें जो धारा की दिशा प्रवाहित हो रही है ये हमारी कुंडली है और इसमें हमारी ऐसे दिशा प्रवाहित हो रही है। तो यदि हम इसकी कुंडली को इस प्रकार पकड़ें, ये हमारा हाथ है, तो इस प्रकार पकड़ें कि ये जो मुड़ी हुई उंगलियां हैं वो धारा की दिशा को प्रवाहित, धारा की दिशा को इंगित करें, तो जो अंगूठा है वह चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। तो यह है हेलिक्स का नियम। अब देखते हैं हम चुंबकत्व से संबंधित और कुछ शब्दावलियों के बारे में। तो सबसे पहला आता है हमारा चुंबकीय फ्लक्स।
चुंबकीय फ्लक्स को हम फाई से प्रदर्शित करते हैं। अब चुंबकीय फ्लक्स कैसे कहते किसे हैं? तो चुंबकीय अक्ष के लंबवत तल को काटने वाली बल रेखाओं की संख्या, चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या चुंबकीय फ्लक्स कहलाती है। यदि इसे हम एक लाइन में बोलना चाहते हैं तो ऐसे ही बोल सकते हैं कि चुंबकीय बल रेखाओं की कुल संख्या चुंबकीय फ्लक्स कहलाती है। तो चुंबकीय अक्ष चुंबकीय अक्ष के बारे में हमने भाग वन में पढ़ा है कि चुंबकीय अक्ष उसे कहते हैं जो चुंबक के मध्य में एस व एन को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा चुंबकीय अक्ष कहलाती है। तो चुंबकीय अक्ष के लंबवत तल के लंबवत तल को काटने वाली काटने वाली बल रेखाओं की संख्या, बल रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। अब इसके हम मात्रक की बात करते हैं कि इसका मात्रक क्या है। तो इसका जो मात्रक है वो है वेबर। इसे हम डब्ल्यू बी से प्रदर्शित करते हैं और ये हमारा एस आई मात्रक है। कैसा मात्रक है? एस आई। अब बात करते हैं इसका अन्य मात्रक, तो अन्य मात्रक है इसका मैक्सवेल। मैक्सवेल जो है इसका सी जी एस मात्रक है। कैसा मात्रक है? सी जी एस। अब बात करते हैं हम एक चीज़ की, तो एक वेबर बराबर एक वेबर बराबर दस की घात आठ मैक्सवेल होता है। एक वेबर बराबर दस की घात आठ मैक्सवेल होता है। आपको इससे क्वेश्चन भी बना के दे सकता है आपसे कि पाँच वेबर में कितने मैक्सवेल होते हैं, तो पाँच इंटू दस की घात आठ कर सकते हैं आप, क्योंकि एक वेबर में दस की घात आठ मैक्सवेल होते हैं और पाँच वेबर में पाँच से हम इसको इंटू कर देंगे तो हमारे पास इतने मैक्सवेल आ जाएंगे पाँच वेबर में। तो ये है चुंबकीय फ्लक्स। अब देखेंगे हम चुंबकीय फ्लक्स घनत्व के बारे में। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, इसे हम बी से प्रदर्शित करते हैं। अब चुंबकीय फ्लक्स होता, फ्लक्स घनत्व होता क्या है? तो चुंबकीय फ्लक्स तो होता था कुल बल रेखाओं की संख्या, जबकि यहाँ चुंबकीय फ्लक्स घनत्व जो होता है प्रति इकाई चुंबकीय फ्लक्स को प्रति इकाई क्षेत्र से गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स को चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कहते हैं। तो प्रति इकाई अर्थात कोई सीमित क्षेत्र है हमारे पास, उससे गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स को हम चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कहते हैं। तो प्रति इकाई क्षेत्र से गुजरने वाले या गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स, या हम चुंबकीय बल रेखाएं भी बोल सकते थे। चुंबकीय फ्लक्स या चुंबकीय बल रेखाओं को चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कहते हैं। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, जिसे हम बी से प्रदर्शित करते हैं, कहते हैं। अब आता है हमारा चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का सूत्र। तो बी बराबर अर्थात चुंबकीय फ्लक्स घनत्व जो होता है वेबर बटे मतलब चुंबकीय फ्लक्स बटा क्षेत्रफल, और चुंबकीय फ्लक्स को हम फाई से प्रदर्शित करते हैं और क्षेत्रफल को हम ए से। तो हमारा चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का जो सूत्र है बी बराबर फाई अपॉन ए। इससे हमारे न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन भी सोल्व होते हैं। अब बात करते हैं हम इसके मात्रक की। तो इसका जो मात्रक है हम इस सूत्र से निकाल सकते हैं। ये हमारा चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का जो मात्रक होता है वेबर बटा यह है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का जो मात्रक होता है वो होता है मीटर स्क्वायर। तो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का जो मात्रक बनता है वेबर बटे मीटर स्क्वायर। यह इसका एक अन्य मात्रक भी होता है टेस्ला, टेस्ला इसका एसआई मात्रक है। यह इसका एक और मात्रक होता है जो सीजीएस मात्रक है गोस, या इसे हम गाउस भी बोलते हैं, गोस या गाउस। यह हमारा सीजीएस मात्रक है। तो आप सीजीएस और एसआई दोनों मात्रक याद रखें। अब बात करते हैं हम एक टेस्ला में, एक टेस्ला में दस की घात चार गाउस होते हैं। एक टेस्ला में दस की घात चार गाउस होते हैं। अब आपसे पूछ ले कि एक गाउस में कितने टेस्ला होते हैं, तो इस दस की घात चार को आप इन, यहाँ पे इंटू में इधर लेंगे तो बटे में, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एक गाउस बराबर, इसको बटे में ले जाएंगे तो एक बटा दस की घात चार, और दस की घात चार बटे में आ गया, इसको ऊपर ले जाएंगे तो घात माइनस में हो जाती है, तो यहाँ पे आ जाएगा दस की घात माइनस चार टेस्ला। तो ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक टेस्ला बराबर दस की घात चार गाउस और एक गाउस बराबर दस की घात माइनस चार टेस्ला। तो ये है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। अब देखेंगे हम चुंबकत्व वाहक बल के बारे में। चुंबकत्व वाहक बल, अर्थात इसे हम एम एम एफ भी कहते हैं, मैग्नेटिव मोटिव फोर्स। आवेश चैप्टर में हमने ई एम एफ पढ़ा था, जो था विद्युत वाहक बल। ये हमारे पास चुंबकत्व वाहक बल है। ई एम एफ जो होता था वो इलेक्ट्रॉन को गति कराने वाला बल होता था। यहाँ जो चुंबकत्व है वो चुंबकीय फ्लक्स को गति कराने वाला बल है। चुंबकत्व वाहक बल चुंबकीय फ्लक्स को गति कराने वाला बल चुंबकत्व वाहक बल कहलाता है। तो इसके हम परिभाषा कैसे लिखेंगे? वह बल, वह बल जिसके कारण चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स में प्रवाह हो, क्या कहलाता है? M M F, M M F कहलाता है। अब बात करते हैं हम इसके सूत्र की। तो इसे हम एम एम एफ से, या ये हमारा बल है तो एफ और मैग्नेट का है तो एम, एफ एम से भी प्रदर्शित करते हैं। तो इसका जो सूत्र है वो है एन इंटू आई, जहाँ एन तो है नंबर ऑफ टर्न की संख्या और आई है विद्युत धारा, जहाँ एन तो है टर्न्स की संख्या, टर्न्स की संख्या और आई जो है वह है विद्युत धारा। तो ये हमारा चुंबकत्व वाहक बल ज्ञात करने का सूत्र है। इससे भी आपको अगर टर्न की संख्या दे देगा और विद्युत धारा दे देगा तो आपको उसको दोनों को गुणा करके एम एम एफ का मान निकालना पड़ेगा। अब बात करते हैं इसके मात्रक की। तो इसका जो मात्रक है हम इसी सूत्र से निकाल सकते हैं। नंबर ऑफ टर्न्स की संख्या टर्न कहलाएगी अर्थात टी, और विद्युत धारा, विद्युत धारा को हम एम्पियर में नापते हैं तो इसका जो मात्रक होगा वो एम्पियर टर्न कहलाएगा। ए टी भी बोलते हैं इसे, तो इसे बोलते हैं हम एम्पियर टर्न, एम्पियर टर्न। तो यह है चुंबकत्व वाहक बल। अब देखेंगे हम चुंबकीय फ्लक्स घनत्व जो है वो किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की निर्भरता, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व जिसे हम बी से प्रदर्शित करते थे, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की निर्भरता, तो ये किन किन बातों पर निर्भर करता है? तो ये सबसे पहले चक्रों की संख्या पर निर्भर करता है, चक्रों की संख्या।
अर्थात किसी कुंडली में या किसी कोयल में चक्रों की संख्या यदि ज़्यादा रहेगी तो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व भी ज़्यादा होगा। दूसरा जो ये प्रवाहित धारा पर भी निर्भर करता है, प्रवाहित धारा पर, अर्थात जितनी ज़्यादा धारा का मान रहेगा उतने ज़्यादा चुंबकीय फ्लक्स घनत्व बनेगा। एक आता है क्रोड के कटाक्ष क्षेत्रफल पर, क्रोड के कटाक्ष क्षेत्रफल पर, अर्थात जिस क्रोड पे हमने कुंडली को लपेटा है उसकी मोटाई यदि ज़्यादा रहेगी तो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व ज़्यादा बनेगा और कम रहेगी तो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कम बनेगा। नेक्स्ट आता है क्रोड की पदार्थ की प्रकृति पर, अर्थात क्रोड किस पदार्थ से निर्मित है उस पर भी ये चुंबकीय फ्लक्स घनत्व निर्भर करता है, तो क्रोड के पदार्थ पर। नेक्स्ट आता है क्रोड की लंबाई पर, क्रोड की लंबाई पर, अर्थात किसी क्रोड की लंबाई ज़्यादा है तो उसमें चुंबकीय फ्लक्स घनत्व ज़्यादा बनेगा और क्योंकि उसमें चक्रों की संख्या भी हम बढ़ा सकते हैं। और यदि क्रोड की लंबाई जो है छोटी है तो उसमें चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कम बनेगा। तो ये है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की निर्भरता, जो चक्रों की संख्या, प्रवाहित धारा पर, क्रोड के कटाक्ष क्षेत्रफल पर, क्रोड के पदार्थ पर और क्रोड की लंबाई पर निर्भर करता है। अब देखेंगे हम प्रतिष्ठंभ के बारे में। प्रतिष्ठंभ को हम रिलक्टेंस बोलते हैं, रिलक्टेंस। तो प्रतिष्ठंभ जो होता है एक तरह का प्रतिरोध ही है। हम आवेश चैप्टर में जो कुछ पढ़ते हैं वही हम चुंबकत्व चैप्टर में पढ़ते हैं। बिल्कुल मिलता जुलता चैप्टर है दोनों, बस इसमें नाम कुछ चुंबकत्व से संबंधित होते हैं, उसमें विद्युत से संबंधित होते हैं। तो प्रतिष्ठ जो प्रतिरोध होता है वह धारा के मार्ग में अवरोध होता है, और जो यहाँ प्रतिष्ठंभ होता है वो चुंबकीय फ्लक्स जो धारा का काम करता है उसके मान में अवरोध उत्पन्न होना प्रतिष्ठंभ कहलाता है। अर्थात चुंबकीय फ्लक्स में उत्पन्न अवरोध को प्रतिष्ठंभ कहते हैं। चुंबकीय फ्लक्स को या चुंबकीय फ्लक्स में उत्पन्न अवरोध, उत्पन्न अवरोध को प्रतिष्ठंभ अर्थात रिलक्टेंस कहते हैं।
प्रतिष्टंभ कहते हैं। इसका जो प्रतीक है, अर्थात हम इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, तो वो है एस या आर एम। आर यानी प्रतिरोध और एम अर्थात चुंबकत्व का प्रतिरोध, तो आर एम से या एस से प्रदर्शित करते हैं। अब देखते हैं इसके सूत्र की। तो एस बराबर ये एस प्रतीक चिन्ह के रूप में, तो प्रतिष्टंभ बराबर जो होता है प्रतिरोध हमने पढ़ा था ओम के नियम से, आर बराबर वी अपॉन आई, यही पढ़ा था वी अपॉन आर बराबर वी अपॉन आई। तो वी था हमारे पास वोल्टेज, यहाँ पे हमारे पास वोल्टेज के रूप में एम एम एफ क्या करेगा, अर्थात मैग्नेटिव मोटिव फोर्स। वोल्टेज एक तरह का ई एम एफ है और यहाँ पे जो ई एम एफ है वो एम एम एफ है। तो एम एम एफ बटा वी आर बराबर वी अपॉन आई, यहाँ जो आई का काम कर रहा है वो है चुंबकीय फ्लक्स, तो चुंबकीय फ्लक्स को हम फाई से प्रदर्शित करते हैं। तो इसका जो यहाँ सूत्र बनेगा एम एम एफ बटा फाई, या इसे हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि एस बराबर एम एम एफ जो होता है उसका सूत्र था टर्न्स की संख्या इंटू धारा की संख्या, अर्थात टर्न्स की और धारा का गुणनफल एम एम एफ कहलाता है। तो एन आई अपॉन फाई, तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये है प्रतिष्टंभ ज्ञात करने के सूत्र। अब इनके इसके मात्रक की बात करते हैं। तो इसका मात्रक जो निकालेंगे हम, एम एम एफ का जो मात्रक निकाला था हमने इस सूत्र से एन आई से, तो वो निकाला था एम्पियर टर्न, एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक और टर्न्स, टर्न्स की संख्या, तो एम्पियर टर्न, और यहाँ पे फाई भी है चुंबकीय फ्लक्स, तो चुंबकीय फ्लक्स का जो मात्रक है वो है वेबर, तो एम्पियर टर्न बटा वेबर, अर्थात एम्पियर टर्न बटा वेबर, इसे एटी बटा वेबर भी कहते हैं। तो यह आ जाता है हमारे पास एम्पियर टर्न, एम्पियर टर्न बटा वेबर। अब बात करते हैं हम इसके एक और सूत्र की। तो एस बराबर L upon mu naught mu R A, ये हमारे पास ए है। तो इस सूत्र से भी हम प्रतिष्टंभ को ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा सूत्र काम में नहीं आता, दोनों सूत्र मेन यही हैं। तो ये एक्स्ट्रा के लिए आपके लिए आप याद रखें। तो एस बराबर एल बटा mu naught mu R A. अब इससे हम इसका मात्रक निकालते हैं। इस सूत्र से भी इसका एक अन्य मात्रक बनता है। तो यहाँ पे जो म्यू नोट है वो चुंबकशीलता है, चुंबकशीलता, जिसको हम आगे देखेंगे चुंबकशीलता क्या होती है। और म्यू आर जो है वो है सापेक्षिक चुंबकशीलता, सापेक्षिक चुंबकशीलता। ये म्यू नॉट चुंबकशीलता और म्यू आर सापेक्षिक चुंबकशीलता, इससे हम इसका मात्रक ज्ञात करते हैं। एल क्या है हमारे पास? लंबाई, और लंबाई किसमें होती है? मीटर में, बटा म्यू नॉट का जो मात्रक है अर्थात चुंबकशीलता का वो है हेनरी प्रति मीटर। हेनरी किसका मात्रक है? चोक का, अर्थात कोयल का। तो इसका जो मात्रक है चुंबकशीलता का वो है हेनरी प्रति मीटर इंटू सापेक्षिक चुंबकशीलता का या चुंबकशीलता दोनों का मात्रक हेनरी प्रति मीटर है। अब बात करते हैं हम ए, ए अर्थात क्षेत्रफल, और क्षेत्रफल का जो मात्रक है वो है मीटर स्क्वायर। मीटर से एक मीटर कट गया, बचा यहाँ पर एक मीटर, और एक और मीटर से हमारा ये एक मीटर कट गया, हमारे पास बचा वन अपॉन ये नीचे हेनरी। तो इसका जो अन्य मात्रक है वो है प्रति हेनरी, प्रति हेनरी या एक बटे एच। तो इसका एक अन्य मात्रक भी आप याद रखें, तो ये है प्रतिष्ठम अर्थात रिलक्टेंस। अब पढ़ेंगे हम परमिएंस के बारे में। परमिएंस, तो परमिएंस कहते किसे हैं? वहाँ जो आवेश चैप्टर में हमने जो प्रतिरोध पढ़ा था, प्रतिरोध था चुंबकीय विद्युत धारा के मार्ग में उत्पन्न अवरोध, और यहाँ पे प्रतिष्ठम था चुंबकीय फ्लक्स के मार्ग में उत्पन्न अवरोध। वहाँ जो प्रतिरोध का व्युत्क्रम था वो था चालकता। अब यहाँ जो प्रतिष्ठम का जो व्युत्क्रम है वो है परमिएंस। चालकता क्या कार्य करती है? विद्युत धारा के प्रवाह में सुगमता प्रदान करती है। तो परमिएंस क्या काम करेगा? चुंबकीय फ्लक्स में सुगमता प्रदान करेगा। तो यह बोल सकते हैं इसको चुंबकीय फ्लक्स के मार्ग में सुगमता प्रदान करने का कार्य परमिएंस का होता है। ये कह सकते हैं हम प्रतिष्ठम का व्युत्क्रम परमिएंस कहलाता है। तो प्रतिष्ठम का व्युत्क्रम, व्युत्क्रम परमिएंस कहलाता है। ये हमें चुंबकीय फ्लक्स के मार्ग में सुगमता प्रदान करता है, चुंबकीय फ्लक्स के मार्ग में सुगमता प्रदान करता है।
अब इसका जो सूत्र है वो है परमिएंस बराबर वन अपॉन व्युत्क्रम होता है, इसलिए वन अपॉन प्रतिष्ठंभ, प्रतिष्ठंभ का व्युत्क्रम। तो यहाँ से हम परमिएंस का मात्रक भी निकाल सकते हैं। प्रतिष्ठंभ का जो मात्रक था वो था एटी बटे वेबर, अर्थात एम्पियर टर्न बटे वेबर। यहाँ से हम इस यहाँ पे एम्पियर टर्न बटे वेबर लिखेंगे तो इसको उल्टा कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा वेबर बटे एम्पियर टर्न। इसका मात्रक निकालते हैं तो इसका जो मात्रक है इस सूत्र से निकालेंगे एक बटे प्रतिष्ठंभ का जो मात्रक था वो था एटी बटे वेबर। इसको हम आगे सोल्व करेंगे, वन को हम यहीं रहने देंगे और वन बटे वन लिख सकते हैं। इस बड़े बटे को हम जब इंटू में चेंज करेंगे तो इसे उल्टा करना पड़ेगा, तो वेबर बटे एटी। तो इसका जो मात्रक आएगा वो आएगा वेबर बटे एटी। तो ये अब आ जाएगा हमारे पास इसका मात्रक, जो है परमिएंस का मात्रक। अब देखेंगे हम चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता के बारे में। चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता सबसे पहले देखते हैं हम इसे किन किन नामों से जाना जाता है। तो चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता भी इसे कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी इसे कहते हैं और चुंबकीय क्षेत्र भी इसे कहते हैं। चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र भी इसे कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र सामर्थ्य। तो ये तीनों एक ही नाम है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र सामर्थ्य या चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता। इसे हम H से प्रदर्शित करते हैं। अब हम देखते हैं इसका सूत्र। तो H बराबर एम एम एफ बटे एल। तो ये हमारे पास चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता का सूत्र है। अब बात करते हैं हम इसके मात्रक की। तो इसका जो मात्रक आता है वो एम एम एफ का जो मात्रक है वो है एम्पियर टर्न बटे नीचे है एल अर्थात लंबाई, लंबाई का जो मात्रक है वो है मीटर। तो इसका मात्रक बन जाता है एम्पियर टर्न बटे मीटर। यह है चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता। अब देखते हैं हम चुंबकशीलता के बारे में।
चुंबकशीलता, इसे हम म्यू से प्रदर्शित करते हैं। तो चुंबकशीलता कहते हैं किसे? सबसे पहले हम देखते हैं इसका इंग्लिश नेम क्या है। तो इसका इंग्लिश जो नेम है वो है परमिएबिलिटी, परमिएबिलिटी। तो चुंबकशीलता कहते किसे हैं? तो पदार्थ में उत्पन्न फ्लक्स व वायु में उत्पन्न फ्लक्स का अनुपात चुंबकशीलता कहलाता है। पदार्थ में उत्पन्न फ्लक्स, पदार्थ में उत्पन्न फ्लक्स व वायु में उत्पन्न फ्लक्स, वायु में उत्पन्न फ्लक्स का अनुपात चुंबकशीलता कहलाता है, चुंबकशीलता कहलाता है। तो अब देखते हैं हम इसके सूत्र की। तो म्यू बराबर पदार्थ में उत्पन्न फ्लक्स को हम बी से प्रदर्शित करेंगे और वायु में उत्पन्न फ्लक्स अर्थात एच। तो म्यू बराबर बी अपॉन एच। यह इसकी एक और परिभाषा ही बन जाती है। बी जो है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व है, हमें पता है, और एच जो है हमें अभी पढ़ के आए चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता। तो इसका जो है ऐसे भी कह सकते हैं हम चुंबकीय फ्लक्स घनत्व और चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता का जो अनुपात है वह चुंबकशीलता कहलाता है। अब देखते हैं हम इसके मात्रक की। तो इसका जो मात्रक है वह है हेनरी प्रति मीटर, हेनरी प्रति मीटर। इस सूत्र से ही ये बना है, इन सूत्रों से ही चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक यहाँ पे लिख के और चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता का मात्रक यहाँ से निकले निकाल के हम हेनरी प्रति मीटर इसका मात्रक निकाल सकते हैं। तो ये है चुंबकशीलता। अब बात करते हैं हम इसके कुछ पॉइंट्स की, तो आप नोट लगा के लिखना। तो म्यू जो होता है अर्थात म्यू, तो म्यू बराबर जो होता है म्यू नॉट म्यू आर, अर्थात निर्वात या वायु में चुंबकशीलता और सापेक्षिक चुंबकशीलता का गुणनफल। म्यू नॉट जो होता है हमारा निर्वात या वायु की चुंबकशीलता और म्यू आर जो होता है किसी माध्यम या सापेक्षिक चुंबकशीलता, इन दोनों का गुणनफल जो बनता है म्यू बनता है। तो अब बात करते हैं हम म्यू नॉट की। तो म्यू नॉट का जो मान है वो चार पाई इंटू दस घात माइनस सेवन हेनरी प्रति मीटर होता है। ये निर्वात की चुंबकशीलता है, निर्वात की चुंबकशीलता।
तो इसका जो मान होता है चार पाई इंटू दस घात माइनस सात हेनरी प्रति मीटर। अब देखते हैं हम म्यू आर के बारे में। तो यह होता है सापेक्षिक चुंबकशीलता, सापेक्षिक चुंबकशीलता। अब आपने देखा है ये वाली जो चुंबकशीलता है निर्वात या वायु की, उसका मात्रक क्या हो जाता है हेनरी प्रति मीटर, जबकि सापेक्षिक जो चुंबकशीलता है उस वो मात्रकहीन है, वह मात्रकहीन है। तो आपके पास क्वेश्चन आ सकता है कि सापेक्षिक चुंबकशीलता का मात्रक क्या है, तो वह मात्रकहीन होती है। अब बात करते हैं म्यू आर का मान एक जो होता है वो वायु की उपस्थिति में होता है, अर्थात वायु में जो सापेक्षिक चुंबकशीलता का जो मान होता है वह एक होता है। और म्यू आर का जो मान होता है इस्पात में अर्थात स्टील में वो होता है पचास से दो हज़ार के बीच। ये ज़्यादा याद रखने की आपको वैसे ज़रूरत नहीं है, बाकी वायु में जो सापेक्षिक चुंबकशीलता का मान होता है वह एक होता है, इसे ज़रूर याद रखें। यह है इस्पात में, इस्पात अर्थात स्टील में। तो यह है चुंबकशीलता। अब देखेंगे हम अवशिष्ट चुंबकत्व के बारे में। तो अवशिष्ट चुंबकत्व कहते किसे हैं? तो यदि कोई पदार्थ है जिसको हम चुंबक बनाना चाहते हैं, उसको हम चुंबकीय क्षेत्र में रखेंगे, तो चुंबकीय क्षेत्र के रखने में रखेंगे तो वह चुंबक बन जाएगा। तो यदि हम उस चुंबकीय क्षेत्र को हटा देंगे तो उसमें चुंबक जो बना है वो चुंबकीय क्षेत्र के गुण आने के कारण बना है, तो उसमें चुंबकीय क्षेत्र के जो गुण बच जाते हैं अर्थात उसमें जो शेष चुंबकीय गुणों को है ना, उसी को ही हम अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं। तो यदि किसी पदार्थ को किसी पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर उसमें चुंबकत्व के गुण आ जाते हैं, चुंबकत्व के गुण आ जाते हैं तथा वो चुंबकीय क्षेत्र हटा लेने पर चुंबकीय क्षेत्र हटा लेने पर उसमें उसमें ये गुण शेष रह जाते हैं, ये गुण शेष रह जाते हैं, उसे ही हम अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं, उसे ही अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं।
अर्थात किस कोई भी पदार्थ है, हम उसको चुंबक बनाना चाहते हैं तो हमें उसको चुंबकीय क्षेत्र में रखना पड़ेगा, जिससे वो चुंबक बन जाएगा। और वो चुंबक बना क्यों है? क्योंकि यदि हमने चुंबकीय क्षेत्र हटा लिया तो उस वो चुंबक जो बना है वो चुंबकीय गुणों के उसके बचे रहने के कारण बचा है। अगला देखेंगे हम धारणा शक्ति या धारिता के बारे में। धारणा शक्ति, इसको हम रिटेंटिविटी कहते हैं। रिटेंटिविटी या इसे हम प्रतिधारिता भी कहते हैं। प्रतिधारिता तो अवशिष्ट चुंबकत्व को धारण करने की क्षमता प्रतिधारिता या धारणा शक्ति कहलाती है। अर्थात उसकी कितनी क्षमता है कि वह चुंबकत्व गुणों को अपने अंदर ले सकता है, तो यही शक्ति हमारे पास धारणा शक्ति कहलाती है। तो अवशिष्ट चुंबकत्व को धारण करने की क्षमता, अवशिष्ट चुंबकत्व को धारण करने की क्षमता क्या कहलाती है? धारणा शक्ति, धारणा शक्ति या प्रतिधारिता, प्रतिधारिता कहलाती है। अब देखेंगे हम निग्राहिता के बारे में। निग्राहिता को हम कोरिसिटिविटी कहते हैं। कोरिसिविटी, सिटिविटी, कोरिटी सिटिविटी कहते हैं। इनके आपको इंग्लिश नेम भी याद रहने चाहिए, क्योंकि आपको क्वेश्चन में इंग्लिश नेम भी दे देता है वो। तो निग्राहिता किसे कहते हैं? तो प्रतिचुंबकन या विचुंबकन बल जो अवशिष्ट चुंबकत्व को हटाता है। अर्थात हम किसी पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं और वह चुंबकित हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें अवशिष्ट चुंबकत्व बचा रह जाता है। अब उस अवशिष्ट चुंबकत्व को ख़त्म करने के लिए जो हम बल लगाते हैं वह निग्राहिता कहलाता है। तो किसी प्रतिचुंबकन, प्रतिचुंबकन या विचुंबकन, विचुंबकन बल जो अवशिष्ट चुंबकत्व को हटाता है, अवशिष्ट चुंबकत्व को हटाता है, उसे निग्राहिता कहते हैं। निग्राहिता या निग्राही बल भी कह सकते हैं, निग्राहिता कहते हैं। तो यह है निग्राहिता। अगला आता है हमारा चुंबकीय लीकेज। तो चुंबकीय लीकेज कहते किसे हैं? तो चुंबकीय फ्लक्स का वह भाग जो किसी कारणवश व्यर्थ हो जाता है, क्या कहलाता है? चुंबकीय लीकेज। तो वह भाग किसका? चुंबकीय फ्लक्स का, चुंबकीय फ्लक्स का वह भाग जो चुंबकीय फ्लक्स का व्यर्थ हो जाता है, व्यर्थ हो जाता है उसे चुंबकीय लीकेज कहते हैं। चुंबकीय लीकेज, इसे हम फाई एल से प्रदर्शित करते हैं, लीकेज कहते हैं। अब देखते हैं हम फाई टोटल, अर्थात हमें कुल चुंबकीय फ्लक्स निकालना है, तो फाई यूज अर्थात जो उपयोग किया गया फ्लक्स है प्लस फाई एल अर्थात जो लीकेज हुआ फ्लक्स है, इन दोनों का योग हमारे पास कुल फ्लक्स आ जाएगा। या हमें फ्लक्स लीकेज फ्लक्स निकालना है तो हम phi T minus phi use को हम इधर भेजेंगे तो ये माइनस में जाएगा, phi T minus phi use, अर्थात कुल विभव में से हम उपभोग, उपभोग या उपयोग किया गया फ्लक्स निकाल घटा देंगे तो हमारे पास लीकेज फ्लक्स आ जाएगा। अब देखेंगे हम शैथिल्य पाश के बारे में। इसे हम शैथिल्य पाश बोलते हैं, शैथिल्य पाश या इसे हम हिस्टेरेसिस लूप भी बोलते हैं, हिस्टेरेसिस लूप, या इसे ही हम बीएच वक्र भी बोलते हैं, बीएच वक्र। ये तीनों एक ही नाम है। तो ये जो ग्रीक शब्द हिस्टेरोस से बना है, हिस्टेरेसिस लूप का जो हिस्टेरेसिस शब्द है वह ग्रीक शब्द हिस्टेरोस से बना है। ये ग्रीक शब्द हिस्टेरोज से बना है। इस हिस्टेरोज शब्द का जो अर्थ है, जिसका अर्थ जिसका अर्थ क्या है, किसी किसी से पीछे रह जाना, किसी से पीछे रह जाना या पीछे रहना हिस्टेरोज शब्द का अर्थ है। तो शैथिल्य पाश और हिस्टेरिसिस लूप या बीएच वक्र है वो इसी पर आधारित है, अर्थात किसी का पिछड़ना हिस्टेरेसिस कहलाता है। तो ये जो वक्र है इस प्रकार का बनता है। तो इसमें हम वक्र बनाते हैं। तो ये बिंदु है। अब कोई पदार्थ है, ये तो हमारे पास है H अर्थात चुंबकीय क्षेत्र की सामर्थ्य, और ये हमारे पास B अर्थात चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, या हम इसे एक तरह से कह सकते हैं B है जो I का काम भी करता है, अर्थात विद्युत धारा का भी। तो जैसे जैसे हम किसी पदार्थ में चुंबकीय क्षेत्र की सामर्थ्य बढ़ाएंगे, तो चुंबकीय क्षेत्र की सामर्थ्य बढ़ाएंगे कैसे, जब हम इसमें धारा का मान बढ़ाएंगे अर्थात चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को बढ़ाएंगे। तो इसमें हम धीरे धीरे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को बढ़ा रहे हैं और हमारे पास चुंबकीय क्षेत्र का सामर्थ्य भी बढ़ रहा है। और एक ऐसा बिंदु आता है जो हमारे पास इससे ज़्यादा अगर हम बढ़ाना चाहें तो चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकत्व का मान नहीं बढ़ सकता, और वही पॉइंट क्या कहलाता है, संतृप्ति बिंदु अर्थात सेचुरेशन पॉइंट। सेचुरेशन पॉइंट इसे कहते हैं संतृप्ति बिंदु, संतृप्ति बिंदु। अब यहाँ तक हमने किसी पदार्थ को चुंबकित किया, अब एक ऐसी स्थिति आ गई जिसमें उसे हम और ज़्यादा चुंबकित नहीं कर सकते। अब हम इसका चुंबकीय क्षेत्र हटाते हैं, तो ये जो चुंबकीय क्षेत्र हम इसको हटाएंगे, तो इसको हटाने पर हम पाते हैं कि हमारे पास इतना जो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व है वो बचा रह जाता है उसके अंदर। तो ये जो है वही अवशिष्ट चुंबकत्व कहलाता है। इस बिंदु को हम बी नाम दे देते हैं और इस बिंदु को हम ए नाम देते हैं। ये हमारा ओ बिंदु है, ये ए बिंदु हो गया, ये ओ बी, बी बिंदु हो गया। तो ये जो ओ बी जो है वही हमारा अवशिष्ट चुंबकत्व कहलाता है, क्योंकि हम जो चुंबकीय क्षेत्र था उसको हटा रहे हैं, हटाते हटाते हमने देखा कि इसमें इतना चुंबकत्व अभी बचा हुआ है और यही चुंबकत्व बचे रहने के कारण ये चुंबक बन पाता है। तो यही हमारा अवशिष्ट चुंबकत्व कहलाता है। तो ओ बी जो है वो अवशिष्ट चुंबकत्व है।
अवशिष्ट चुंबकत्व। अब देखते हैं हम इसमें और पीछे की तरफ हम अब नेगेटिव दिशा में अर्थात माइनस की दिशा में और कम करते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है। तो यदि हम इसको और कम करते हैं तो हमारे पास ये प्रभाव आता है। इस बिंदु को हम सी पॉइंट नाम देते हैं। तो ओ सी जो है हमारे, हमको इस चीज़ को पूरा जीरो पे लाना था, हम जीरो पे लिया है। अब ये जो एक्स्ट्रा जो हमारे पास बल लगा है, क्योंकि हमने किसी चुंबकीय क्षेत्र को रखा फिर उसको हटाया, उसमें कुछ चुंबकत्व बचा, अब उसको हम जीरो करना चाहते हैं तो हमने ये जीरो पे लिया है। अब कैसे लाए, हमने जब इधर इतना बढ़ाया तो ये जो इतना बल दिया है हमें हमने, वही हमारे पास निग्राहिता कहलाता है। तो ओ सी, ओ सी जो है वह निग्राहिता है, निग्राहिता या निग्राहिता, निग्राही बल, तो इसे हम निग्राही बल कहते हैं ओ सी को। अब देखते हैं हम इसे नेगेटिव दिशा में यदि इसको हम बढ़ाते हैं, चुंबकत्व को वापस इसमें चुंबकीय क्षेत्र में रख रहे हैं पर नेगेटिव दिशा में, तो हम इसको आगे बढ़ाते हैं तो हमारे पास ऐसी स्थिति चालू होती है। अब ये पॉइंट जो आता है ये भी एक सेचुरेशन पॉइंट है, नेगेटिव दिशा में भी सेचुरेशन पॉइंट होगा कि उसको इतने से ज़्यादा हम चुंबकित नहीं कर सकते, तो ये भी हमारे पास संतृप्ति बिंदु हो जाता है, संतृप्ति बिंदु, पर कौन सा, नेगेटिव दिशा में। अब इसे भी हम वापस ऐसे ही इसे भी ख़त्म करेंगे, तो इसे ख़त्म करने के लिए हम पीछे लेंगे, तो पीछे लेंगे तो हमारे पास पता चला ये पॉइंट तक इतना जो चुंबकत्व है अभी भी इसमें बचा हुआ है, तो ये जो पॉइंट है हमारे पास डी कहलाएगा। ये हमारे पास डी, इसको नाम देंगे हम, इसको ई नाम देंगे, इस पॉइंट को ई, इस पॉइंट को डी नाम देंगे। तो ये जो बचा हुआ चुंबकीय क्षेत्र है ये भी अवशिष्ट चुंबकत्व है। अब इसे भी हम जीरो करेंगे, तो जीरो करने के लिए हम पीछे लेंगे और यहाँ पे पहुँचेंगे, और ये जो बल है वो भी निग्राहिता कहला जाएगा, और इसे हम इस लूप के साथ मिला देंगे। तो हिस्टेरिसिस जो लूप होता है वो इस प्रकार का होता है। ये हमारा शिथिल्य पाश बी एच वक्र, बी एच वक्र क्यों? क्योंकि ये बी तथा एच से मिलकर बना हुआ है, इसलिए इसे ही हम बी एच वक्र भी कहते हैं। तो आपको शिथिल्य पाश अच्छे से समझ में आया होगा कि इसमें ये कैसे काम करता है और ये इसका अर्थ क्या है। अब देखते हैं इसमें ऊर्जा हानि क्या होती है। तो इसमें जो ऊर्जा हानि होती है, ऊर्जा हानि, तो एक चक्र में प्राप्त ऊर्जा की हानि इस लूप का क्षेत्रफल के समान होती है। अर्थात इस शैथिल्य पास की जो ऊर्जा हानि है वो शैथिल्य पास के क्षेत्रफल के समान होती है। तो एक चक्र यहाँ हमारे पास यहाँ से शुरू हुआ, यहाँ से यूँ, फिर यहाँ से यूँ जाके यूँ, तो ये एक चक्र कहलाया। तो एक चक्र, एक चक्र में प्राप्त ऊर्जा, प्राप्त ऊर्जा की हानि, प्राप्त एक चक्र में प्राप्त जो ऊर्जा की हानि है वो लूप के क्षेत्रफल के समान होती है, लूप के क्षेत्रफल के समान होती है। तो आपसे पूछ ले जो क्षेत्रीय पास में जो ऊर्जा होनी होती है वह किसके समान होती है, तो वह लूप के क्षेत्रफल के समान होती है। अब हम जो देखेंगे वो देखेंगे विद्युत चुंबक के अनुप्रयोग, अर्थात हम विद्युत चुंबक जो बनाते हैं उसका हम प्रयोग कहाँ कहाँ काम में लेते हैं। तो विद्युत चुंबक के अनुप्रयोग, तो विद्युत चुंबक का जो प्रयोग है सबसे पहला वो आता है बेल, अर्थात विद्युत घंटी में, विद्युत घंटी में विद्युत चुंबक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास बजर में। अब नेक्स्ट आता है रिले में। रिले को हम अगले चैप्टर आएंगे जो हमारे पास रिले और सुरक्षा युक्ति, उसमें पढ़ेंगे। रिले एक सुरक्षा युक्ति है जो परिपथ की सुरक्षा करती है, तो रिले में भी विद्युत चुंबक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास इंडस्ट्रियल उपकरण में, इंडस्ट्रियल उपकरण में अर्थात हमारे पास कोई फैक्ट्री वगैरह उसमें भी विद्युत चुंबक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास सर्किट ब्रेकर में, सर्किट ब्रेकर अर्थात ये भी एक सुरक्षा युक्ति है जो सर्किट परिपथ की सुरक्षा करती है, कोई भी दोष आने पर ये परिपथ को तोड़ देती है। अब आता है हमारे पास नेक्स्ट टेलीग्राफी परिपथ में, टेलीग्राफी परिपथ में। नेक्स्ट है विद्युत क्रेन में, विद्युत क्रेन में। नेक्स्ट है विद्युत मोटर या विद्युत जनित्र में, विद्युत जनित्र व मोटर में। तो ये है हमारे पास विद्युत चुंबक के अनुप्रयोग। अब जो आता है हमारे पास फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम। फेराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण के जो नियम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी से आप अगला चैप्टर है जो हमारे पास मोटर, जनित्र आदि जो चैप्टर आएंगे वो इसी पर आधारित है। तो अब आता है हमारा फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम। फेराडे के विद्युत चुंबकीय विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम।
तो इसने विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के दो नियम दिए। सबसे पहला प्रथम नियम और दूसरा द्वितीय नियम। तो पहला देखते हैं हम प्रथम नियम के बारे में। तो फेराडे का जो प्रथम नियम है विद्युत चुम्बकीय प्रेरण से, तो वह है किसी, यदि हम किसी चालक को चुम्बकीय क्षेत्र में रखते हैं और उसे किसी चालक को या चुम्बकीय क्षेत्र, इन दोनों में से किसी एक को घुमाते हैं, या तो चुम्बकीय क्षेत्र को घुमाएँगे या किसी चालक को घुमाएँगे, तो इससे हमारा जो चुम्बकीय फ्लक्स होगा उसमें परिवर्तन होगा। अर्थात हमारे पास यहाँ दो मैग्नेट है जो चुम्बकीय क्षेत्र बनाते हैं, इसके मध्य हम एक चालक रखते हैं, ये हमारे पास चालक है। यदि इस चालक को हम घुमाते हैं तो इसमें जो चुम्बकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा और इस परिवर्तन के कारण ही हमारे पास कुछ विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, अर्थात जिसे हम प्रेरित ईएमएफ कहते हैं। उस प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न होगा, यही फेराडे का विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का प्रथम नियम है। तो चुम्बकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने पर प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न होता है। तो किसी चुम्बकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने पर प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न होता है, यही प्रथम नियम है। तो इसे हम ऐसे लिखते हैं कि किसी चालक को किसी चालक को चुम्बकीय क्षेत्र में घुमाने पर, चुम्बकीय क्षेत्र में घुमाने पर घुमाने पर उसमें चुंबकीय फ्लक्स में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है परिवर्तन होता है, जिससे प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न होता है, प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न होता है उत्पन्न होता है। तो डीसी जनित्र, डीसी मोटर आदि सभी इसी सिद्धांत पर काम करते हैं। डीसी जनित्र में इसी सिद्धांत के आधार पर हमारे पास प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न होता है। अब देखते हैं हम फेराडे का विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का द्वितीय नियम के बारे में। तो प्रथम नियम में तो उसने हमें प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न करना सिखाया कि हम किसी चुम्बकीय क्षेत्र में किसी चालक को घुमाते हैं तो चुम्बकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है और उस कारण उसमें प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न होता है। अब देखेंगे हम द्वितीय नियम में, तो जो उत्पन्न ईएमएफ है अर्थात प्रेरित ईएमएफ सदैव चुम्बकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है। अर्थात उसमें चुम्बकीय फ्लक्स यदि तेज परिवर्तन हो रहा है, चुम्बकीय फ्लक्स में यदि अधिक परिवर्तन या तेज परिवर्तन हो रहा है तो उसमें प्रेरित ईएमएफ जो है वो ज़्यादा बनेगा और कम परिवर्तन हो रहा है तो उसमें प्रेरित ईएमएफ कम बनेगा। तो प्रेरित ईएमएफ सदैव चुंबकीय फ्लक्स चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है। तो ये है फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का द्वितीय नियम। और इस नियम अनुसार हम लिख सकते हैं ईएमएफ समानुपाती phi two minus phi one, अर्थात ये हमारे पास विद्युत, ये चुंबकीय फ्लक्स में जो परिवर्तन हुआ वो है विद्युत चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन phi two minus phi one बटे टी, क्योंकि ये परिवर्तन की दर, तो दर के साथ समय भी आता है। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं ई समानुपाती ये डिफरेंस है, अर्थात परिवर्तन या डिफरेंस है, तो हम इसे d phi upon d T भी लिख सकते हैं, d phi upon d T. इसको यदि हम आगे और सोल्व करेंगे तो यहाँ से समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो हमारे पास स्थिरांक लग जाएगा ई बराबर N d phi upon d T. तो हमारे पास द्वितीय नियम जो आएगा यह आएगा। तो आपसे पूछ ले ये सूत्र किस नियम से संबंधित है, तो फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का द्वितीय नियम ई बराबर N d phi upon d T. अब आता है हमारे पास लेंज का नियम। लेंज का नियम, तो लेंज का नियम क्या कहता है, यदि किसी चालक में प्रेरित उत्पन्न ईएमएफ होता है, ईएमएफ उत्पन्न होता है तो वह उसी कारणों का विरोध करता है जिस कारण वह उत्पन्न हुआ है। तो एक लाइन में इसे बोलना चाहें तो हम उत्पन्न होने का कारण का विरोध करना लेंज का नियम कहलाता है। तो इसे हम लिखेंगे किसी चालक में, किसी चालक में ईएमएफ उत्पन्न होने या ईएमएफ उत्पन्न होना वह उसी ईएमएफ के, ईएमएफ के उत्पन्न होने के कारण, होने के कारण का विरोध करना, विरोध करना। तो यह है लेंज का नियम। अब देखते हैं हम लेंज का नियम का सूत्र। तो E बराबर माइनस का N d phi upon d T.
ये लेंज का नियम है। इस कारण इसने जो माइनस चिन्ह है वो धारा की दिशा में परिवर्तन के कारण, जो माइनस चिन्ह जो आया वो धारा की दिशा में परिवर्तन होगा। अर्थात यदि हम जो विरोध कर रहा है वो धारा जो परिवर्तन होता है धारा में, क्योंकि हमारे प्रत्यावर्ती धारा में जो दिशात्मक परिवर्तन होता रहता है, कभी प्लस में चलती है वो कभी माइनस में, तो इस कारण ये उत्पन्न ईएमएफ उत्पन्न होने का विरोध करता है। जितना प्लस में वो बनता है उतना ही माइनस में वो ख़त्म भी होता है, अर्थात वह विरोध करता है एक तरह से। तो इस कारण हमारे पास लेंज के नियम ने दिशा के लिए हमने धारा की दिशा के लिए माइनस चिन्ह का प्रयोग किया। तो ये सूत्र तो है जो है माइकल फेराडे के विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का द्वितीय नियम, जबकि यदि इसमें माइनस लग रहा है तो ये लेंज का नियम है। और ये जो माइनस चिन्ह है वह किसे दिशा दिखाता है, तो धारा की दिशा में परिवर्तन को, धारा की दिशा में परिवर्तन के कारण, परिवर्तन के कारण। इसलिए इसने लेंज के नियम ने धारा की दिशा को बताया, जबकि इसने इतना बताया कि जो प्रेरित ईएमएफ होता है वो कैसे उत्पन्न होता है और जो ईएमएफ हुआ वो चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन के दर के समानुपाती होता है। अब देखते हैं हम जो हमने प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न किया है वो कितने प्रकार का होता है। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल का प्रकार, प्रेरित विद्युत वाहक बल के प्रकार। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल दो प्रकार का होता है, एक गति प्रेरित ईएमएफ और दूसरा होता है स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ। पहला है गति प्रेरित ईएमएफ और दूसरा है स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ, स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ। सबसे पहले देखेंगे हम गति प्रेरित ईएमएफ के बारे में। तो गति प्रेरित ईएमएफ कहते किसे हैं? तो यदि हम इसमें देख रहे थे किसी चालक को हम चुंबकीय क्षेत्र में घुमा रहे थे और उसमें चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उसमें प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न हो रहा था। तो इसमें मैंने कहा था या तो चालक घूमेगा या चुंबकीय क्षेत्र घूमेगा। तो गति प्रेरित ईएमएफ में चालक गति करेगा वह चुंबकीय क्षेत्र स्थिर रहेगा। तो चालक गति करेगा, चालक गति करेगा वह चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र स्थिर रहेगा।
तो इस प्रकार की व्यवस्था में जो ईएमएफ उत्पन्न होगा वह गति प्रेरित ईएमएफ होगा, क्योंकि इसमें गति चालक करेगा। इसका जो सूत्र है वो ई बराबर B L V sine theta, और इसी सूत्र से हम बहुत सारे न्यूमेरिकल भी सोल्व करते हैं। तो ये तो ये वाला सूत्र तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ई बराबर B L V sine theta. यहाँ जो बी है वह है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। एल जो है वो चालक की लंबाई, एल क्या है, चालक की लंबाई। वी जो है वो चालक का वेग, किस वेग से वह घूम रहा है, चालक का वेग, क्योंकि यहाँ पे चालक घूम रहा है तो चालक का वेग। और जो थीटा है, जो साइन के साथ थीटा आ रहा है वो चुंबकीय क्षेत्र तथा चालक के बीच कोण, अर्थात हमारे पास ये दो चुंबकीय क्षेत्र हैं और इसमें यदि हम किसी चालक को रख रहे हैं तो किस कोण पर स्थापित किया गया है, चुंबकीय क्षेत्र के बीच जो चालक रखा हुआ है वो किस कोण पर स्थापित किया गया है, वो थीटा है। तो चालक व चुंबकीय क्षेत्र, क्षेत्र के बीच का, बीच का कोण। अब यदि हमें गति प्रेरित ईएमएफ जो अधिकतम प्राप्त करना है उसके लिए हमें साइन थीटा का मान, थीटा का जो मान है वो 90 डिग्री रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि साइन, साइन की जो सारणी होती है उसमें साइन का जो अधिकतम मान है वो 90 डिग्री पर ही होता है। तो इसके लिए जो अधिकतम मान है वो थीटा बराबर 90 डिग्री होना चाहिए, तभी साइन 90 का मान 1 प्राप्त होता है हमारे पास। और 1 से यदि हम इस पूरे पद को गुणा करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ई बराबर बी एल वी। तो अधिकतम मान के लिए हम देखते हैं, अधिकतम मान के लिए, अधिकतम मान के लिए हमारे पास थीटा बराबर 90 डिग्री, अर्थात हम इसे लंबवत भी बोल सकते हैं, लंबवत होना चाहिए। इसी से हमारे पास साइन थीटा का जो मान है वो हमारे पास 90 डिग्री आएगा, साइन थीटा का मान अर्थात साइन 90 डिग्री, और साइन 90 डिग्री का मान 1 होता है, जो आपको ट्रिग्नोमेट्री सारणी में मिल जाएगा। अब इसके अनुसार जो हमारे पास ई बराबर सूत्र आएगा गति प्रेरित ईएमएफ का, वो आएगा बी एल वी साइन 90 डिग्री, और साइन 90 डिग्री का हमने मान निकाल लिया वो होता है 1, तो हमारे पास आएगा बी एल वी।
अर्थात चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, लंबाई और चालक का वेग। तो अधिकतम मान के लिए हमारे पास ये सूत्र है, और जो हमारे पास अगर हमें थीटा का मान दे रखा है तो हम उस सूत्र का प्रयोग करेंगे B L V sine theta का। तो थीटा का मान हम उस सूत्र जो हमारे पास दिया होगा थीटा का मान उससे रखेंगे। अब आता है हमारे पास दूसरा प्रकार, स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ। पहला देखा हमने गतिक प्रेरित ईएमएफ, दूसरा है स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ। तो गतिक प्रेरित ईएमएफ में तो चालक गति करता था, वह चुंबकीय क्षेत्र स्थिर रहता था, जबकि स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ में चालक स्थिर रहेगा और चुंबकीय क्षेत्र गति करेगा। चालक स्थिर व चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र गति करेगा। तो इस प्रकार की व्यवस्था से जो उत्पन्न होगा ईएमएफ वह स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ कहलाएगा। इसका जो सूत्र है ई बराबर, इसका जो सूत्र है वो लेंज का नियम का सूत्र के समान है। तो ई बराबर minus N D phi upon D T, क्योंकि इसमें चुंबकीय फ्लक्स में अधिक परिवर्तन होगा तो इसमें चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण जो ईएमएफ है वह उत्पन्न होगा। तो स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ का ये सूत्र है। इससे भी न्यूमेरिकल आते हैं, इस चैप्टर से बहुत सारे न्यूमेरिकल आते हैं। तो इस चैप्टर में जो जो न्यूमेरिकल आए हैं वो आप सब ध्यान में रखें। तो इसी के साथ हमारी क्लास समाप्त होती है और इसी के साथ हमारे पास ये चैप्टर चुंबकत्व भी समाप्त होता है। तो आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कोई भी डाउट है तो कमेंट करें। Thanks for watching, धन्यवाद।